हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। हाँ जी welcome to my channel last time हम क्या कवर कर रहे थे? हमने ट्राइवर्सल को स्टार्ट किया था, जो कि हमने पढ़ा था। हम अपने ग्राफ में दो तरह से ट्राइवर्सल को परफॉर्म कर सकते हैं। The first one is BFS and the other one is DFS BFS और उसके एल्गोरिथम को हमने पिछली प्रीवियस वीडियो में कंप्लीट कर लिया है। अब हमने करना है DFS DFS stands for depth first search आपका डीएफएस की जो फुल फॉर्म है वो होती है आपकी Depth फर्स्ट सर्च अब आ जाते हैं हम इसमें। देखो ये क्या करेगा आपके, हम इसमें अपने एक एक वर्टेक्स को, अपनी नोड्स को क्या करते हैं, ट्राइवर्स करते हैं, ठीक है। इसमें क्या होगा, जिस तरह से आपका बीएफएस आपको एक स्पैनिंग ट्री प्रोवाइड कर रहा था, वैसे ही आपका डीएफएस भी आपको एट द एंड रिज़ल्ट पे एक स्पैनिंग ट्री ही प्रोवाइड करेगा। अब स्पैनिंग ट्री क्या है? अ ग्राफ विदाउट लूप्स, ठीक है। इसके बाद है हम जो हमारा डीएफएस है उसमें हम क्या यूज करते हैं, स्टैक डेटा स्ट्रक्चर। और अगर आपको याद हो जो लास्ट टाइम हमने बीएफएस किया था उसमें हमने यूज किया था क्यू डेटा स्ट्रक्चर। आपने दोनों को इसी तरह से डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है। हमारा जो डेटा स्ट्रक्चर होगा स्टैक, उसका जो मैक्सिमम साइज होगा वो कितना होगा, विच इज इक्वल्स टू जितना भी आपका क्या होगा नंबर ऑफ वर्टिसेस प्रेजेंट होंगे आपके ग्राफ में, जितनी आपके नोड्स आपके ग्राफ में प्रेजेंट होंगी उतना ही आपका मैक्सिमम नंबर ऑफ साइज होगा स्टैक डेटा स्ट्रक्चर का। चलिए अब हम इसके एल्गोरिदम को पढ़ लेते हैं। इसके एल्गोरिदम भी बीएफएस की तरह बिल्कुल सिंपल है, इजी लैंग्वेज में है, आप अपनी लैंग्वेज में भी कन्वर्ट करके उसे लिख सकते हैं। हाँ जी, एल्गो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है, एक स्टैक को डिफाइन कर देना है जिसका साइज कितना होगा, total number of vertices in a graph. जितने भी आपके ग्राफ में टोटल नंबर ऑफ वर्टिसेस हैं उतना ही आपके स्टैक का साइज होगा। फिर आपने क्या करना है, select any vertices as starting point. आपने एक वर्टेक्स को क्या करना है, सिलेक्ट कर लेना है जो आपका स्टार्टिंग पॉइंट होगा। फिर visit that vertex and push it on to the stack. आपने उस पर्टिकुलर वर्टेक्स को क्या करना है, विजिट करना है, एक बार देखना है, ठीक है। हम यही तो करते हैं ट्राइवर्सल में। और उसको आपने क्या करना है, ये आपका स्टैक है और यहाँ पे आपने क्या कर देना है, उसे डाल देना है। मैं वन लिख रही हूँ यहाँ पे, फॉर एग्जाम्पल आपके ग्राफ में आपका जो फर्स्ट वर्टेक्स है आपने उसे विजिट किया, देन अपने स्टैक में डाल दिया। नेक्स्ट उसने देखो क्या कहा है, visit any one of adjacent vertex. Adjacent vertex मैं आपको बता चुकी हूँ एडजेसेंट कौन सा होता है, जो भी एक आपका पर्टिकुलर पॉइंट है, ठीक है, उसके इस तरह से साथ वाले पॉइंट्स, ये पॉइंट और ये पॉइंट, ठीक है, ये क्या होते हैं, उसके एडजेसेंट एजेस होंगी, ठीक है। आपको एडजेसेंट एजेस और अपोजिट एजेस का मैं पहले ही बता चुकी हूँ कॉन्सेप्ट। तो आपने क्या करना है, एक एडजेसेंट वर्टेक्स को क्या करना है, विजिट करना है, ठीक है, जो भी। फिर आपने क्या करना है, आपने तब तक विजिट कर, आपने उन उनको विजिट करना है जो आपने विजिट नहीं किए, और विजिट करने के बाद उन्हें कहाँ डाल देना है, स्टैक में डाल देना है।
आपने रिपीट स्टेप थ्री तब तक करना है until there is no new vertex to be visit from the vertex on the top of the stack. आपके स्टैक के टॉप में जो भी पर्टिकुलर वर्टेक्स है उसके जितने भी एडजेसेंट वर्टेक्स हैं, जब तक वो विजिट ना हो जाए, जब तक वो नोड्स आपके विजिट ना हो जाए, तब तक आपने स्टेप थ्री को क्या करते रहना है, लूप पे परफॉर्म करते रहना है। मतलब बार बार आपने क्या करना है, इसे परफॉर्म करना है। नेक्स्ट स्टेप फिफ्थ में देखो, when there is no new vertex, जब वहाँ पे एक भी वर्टेक्स ना रह जाए तब आपने क्या करनी है, देन यूज करनी है back tracking. Back tracking it means आपके जब फॉर एग्जांपल आप वन के लिए यूज कर रहे हैं, आपने अगर इसके एडजेसेंट वर्टेक्स को क्या कर लिया है, विजिट कर लिया है, देन आपने क्या करना है, इसे पॉप अप कर देना है। हम हमारा जो स्टैक है उस पर हम यही ऑपरेशंस अप्लाई करते हैं। The first one is push. अगर आपने स्टैक के अंदर डालना है और अगर आपने स्टैक के अंदर से अपने एलिमेंट को निकालना है, देन आप पॉप ऑपरेशन को अप्लाई करते हैं। तो ऐसे ही जब आपकी एडजेसेंट वर्टेक्स खत्म हो जाती हैं तब आपने क्या करना है, अपने उस पर्टिकुलर नोड को क्या कर देना है, निकाल लेना है अपने स्टैक में से with the help of pop operation. Next आपने क्या करना है, रिपीट करना है थ्री, फोर और फाइव स्टेप को until your stack become empty. जब तक आपका स्टैक खाली नहीं हो जाता तब तक आपने third, fourth and fifth step को बार बार क्या करना है, रिपीट करना है। अच्छा, जब आप ये चीज कर लोगे तो आपने क्या देखना है कि व्हेन स्टैक्स, ये एस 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 नहीं है कुछ तो इसे रिमूव करना है हमने, ये कुछ नहीं है, सॉरी गलती से हो गया, ठीक है, हाँ जी। व्हेन स्टैक बिकम एम्प्टी, जब आपका स्टैक खाली हो जाता है देन आपके पास एक क्या होगा, एक फाइनल स्पैनिंग ट्री प्रोड्यूस होगा, ठीक है, जिसमें से आपने क्या है, आपकी अनयूज्ड एजेस जो आपने ग्राफ में थी वो रिमूव कर देनी है। मतलब जब आप ये सारा प्रोसीजर क्या कर लेते हैं, फॉलो कर लेते हैं, तो लास्ट में आपके पास एक स्पैनिंग ट्री प्रोड्यूस होगा। स्पैनिंग ट्री का मतलब है अ ग्राफ विदाउट लूप्स, मतलब सिर्फ हर एक नोड को एक सिंगल एज ही क्या कर रही होगी, कनेक्ट कर रही होगी, कोई भी लूप नहीं होगा। आई होप आपको ये समझ आया है हमने इसे कैसे किया है। इसमें हमने क्या किया, कुछ नहीं किया, हमने स्टैक का यूज किया है, जबकि जो हमारी बीएफएस थी, ब्रेथ फर्स्ट सर्च थी, उसमें हमने किस चीज का यूज किया था, उसमें हमारा क्यू डेटा स्ट्रक्चर का यूज किया था। ओके, अगर हम बात करते हैं स्टैक की, तो स्टैक आपको पता होगा कौन से प्रिंसिपल को फॉलो करता है। ये जो है हमारा लीफो प्रिंसिपल को फॉलो करता है। LIFO stands for last in first out, जो लास्ट में आया है वो सबसे पहले जाएगा, ठीक है, लीफो प्रिंसिपल। ये जब हम स्टैक डेटा स्ट्रक्चर को करेंगे तब भी कवर करेंगे इसके बारे में डिटेल्स में, बट अभी आपको इतना जानना जरूरी है कि ये किस प्रिंसिपल को फॉलो करता है।
तो यहाँ पे हमारा कौन सा प्रिंसिपल है? लिफो। लिफो लिफो का मतलब है last in first out. LIFO में क्या होगा, फॉर एग्जांपल आप किसी भी जगह पे जाते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक पार्टी ले लेते हैं, पार्टी में जैसे ही आपकी क्या होती है प्लेट्स को अरेंज करते हैं हम। प्लेट्स को कैसे अरेंज करते हैं, जिस प्लेट्स को सबसे पहले रखा जाता है वो सबसे नीचे आ जाती है। देन आप क्या करोगे, एक एक करके प्लेट्स को रख दोगे। देन आप क्या देखते हैं कि जिस प्लेट को हमने सबसे लास्ट में रखा है आप सबसे पहले उस प्लेट को उठाते हैं, है ना। जो लास्ट में आई है उसे पहले सर्व किया, देन आउट। तो जो लास्ट आई है वो सबसे पहले आउट हो गई, last in first out. I hope ये कॉन्सेप्ट आपको समझ आ गया होगा। तो बेसिक यही हमारी एल्गो थी, इस एल्गो में ज़्यादा कुछ नहीं है, आप इसको अपने लैंग्वेज में भी थोड़ा बहुत चेंज करके कर सकते हैं, इसमें कोई इतना प्रॉपर फॉर्मेट वाला कोई चक्कर नहीं रहेगा आपका। Okay, thank you very much. I hope this video is very beneficial for you. And अगर आपको कोई भी डाउट है देन प्लीज़ आपने कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है। Thank you very much. Please like, share and subscribe our channel and keep learning and keep growing guys. Thank you.